सभी प्यारे साथियों को राम राम नमस्कार। उम्मीद करता हूँ आप सभी बहुत ही बढ़िया होंगे। आप सभी को बता दें कि itbp की तरफ से एक और न्यू वैकेंसी का नोटिफिकेशन रिलीज हो चुका है और ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है। तो पूरी जानकारी इस वीडियो में आप सभी को मिलने वाली है। ये वैकेंसी आपकी head constable, constable and SI की निकाली गई है। आप सभी को बता दें कि ये टेलीकम्युनिकेशन की आपकी पोस्ट रहेगी जिसमें tenth pass, twelfth pass and graduate pass candidate form apply कर सकते हैं। तो पूरी जानकारी इस वीडियो में मैं आप सभी को दूंगा क्योंकि ये वैकेंसी ऑल ओवर इंडिया के लिए वैकेंसी है। साथ ही में मेल एंड फीमेल दोनों कैंडिडेट इसके लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। ऑफिशियल नोटिस के साथ पूरी इंफॉर्मेशन मिलने वाली है, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाली हर एक अपडेट का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। आगे बढ़ते हैं, सबसे पहले ऑफिशियल नोटिफिकेशन देख लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं window advertisement for the recruitment to the post of sub inspector, head constable and constable, telecommunication and ITBPF direct entry examination 2024। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको वही पोस्ट देखने के लिए मिल जाएगा। एसआई की जो पोस्ट रहेगी ग्रुप बी की रहेगी, हेड कांस्टेबल एंड कांस्टेबल की जो पोस्ट रहेगी वो ग्रुप सी की पोस्ट आपकी रहेगी। इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म जो होंगे 15 नवंबर से स्टार्ट होंगे और इसकी जो लास्ट डेट रहेगी वो 14 दिसंबर 2024 रहने वाली है, यानी कि 15 नवंबर से इसके फॉर्म भरे जाने हैं। सबसे पहले यहाँ पे वैकेंसीज आप देख सकते हैं। सब इंस्पेक्टर की टोटल वैकेंसी है 92, जिसमें 78 वैकेंसी मेल की एंड 14 वैकेंसी फीमेल कैंडिडेट की निकाली गई है। हेड कांस्टेबल की अगर हम बात करें तो टोटल आपकी 383 सबसे अधिक वैकेंसी देखने के लिए मिलेंगी। मेल के लिए 325 वैकेंसी और फीमेल के लिए 58 वैकेंसी आपको देखने के लिए मिल जाती है। वहीं पे अगर हम बात करें कांस्टेबल की तो कांस्टेबल में आपको 44 वैकेंसी मेल के लिए और 7 वैकेंसी फीमेल के लिए, टोटल 51 वैकेंसी देखने के लिए मिलती है। यानी टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी निकाली गई है आपकी 526। 526 आपकी पोस्ट रहेगी, जिसमें एसआई का एज क्राइटेरिया 20 से 25 साल, हेड कांस्टेबल का 18 से 25 साल और कांस्टेबल के लिए 18 से 23 साल होना चाहिए। उम्र की गणना आपकी 14 दिसंबर 2024 से की जाएगी, ये चीज क्लियर कर लीजिएगा। न्यूनतम और अधिकतम आयु की गणना 14 दिसंबर 2024 से होनी है, जो कि इसकी लास्ट डेट है। तो क्रूशियल डेट आपकी 14 दिसंबर 2024 मानी जाएगी। पहली बात ऑफिशियल नोटिफिकेशन से ये सारी चीजें क्लियर हो गई। बाकी का इस भर्ती के बारे में इंफॉर्मेशन दे देता हूं जिससे कि आपको ये सभी पॉइंट क्लियर हो जाए। आगे बढ़ते हैं और आप सभी को ये सारी चीजें क्लियर करते हैं। यहाँ पे कुछ नोटिफिकेशन के बारे में और भी डिटेल्स आप देख सकते हैं जो कि आप सभी को यहाँ पे बताई गई है। ये कांस्टेबल की कितनी है, हेड कांस्टेबल की कितनी है, सभी आप देख सकते हैं। क्वालिफिकेशन की बात आती है तो देखो एसआई के लिए फॉर्म अप्लाई करने के लिए आप बीएससी, बीटेक एंड बीसीए होने चाहिए। अगर आप हेड कांस्टेबल के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप ट्वेल्थ पास होने चाहिए। साथ ही में यहाँ पे पीसीएम आपके पास होना चाहिए। मिनिमम पासिंग क्राइटेरिया यहाँ पे ये रखा जाता है। और आईटीआई और डिप्लोमा और इंजीनियरिंग कैंडिडेट भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप कांस्टेबल हैं और कांस्टेबल केवल टेंथ पास से अप्लाई कर सकते हैं, इसके अलावा अलग से कोई क्वालिफिकेशन नहीं चाहिए। तो तीनों की क्वालिफिकेशन क्लियर हो गई। आपको एसआई के लिए ग्रेजुएट पास होना चाहिए, तीन डिग्री आपके पास होनी चाहिए, इनमें से कोई भी एक डिग्री चल जाएगी। हेड कांस्टेबल टेलीकम्युनिकेशन के लिए ट्वेल्थ पास विद पीसीएम या आईटीआई या डिप्लोमा या इंजीनियरिंग आपके पास होनी चाहिए। और कांस्टेबल टेलीकम्युनिकेशन के लिए केवल टेंथ पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी।
एज क्राइटेरिया ऑलरेडी मैंने क्लियर कर दिया। अब देखो इसके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में मैं बात करूं तो इस बार हो सकता है कि पहले रिटन एग्जामिनेशन हो। पहली जो 2023 वाली भर्ती निकाली गई थी, 2023 वाली भर्ती में पहले फिजिकल एंड पीएसटी आप सभी का हुआ था, फिर रिटन एग्जामिनेशन हुआ था। लेकिन भर्तियों में जनरली ये चेंजेस देखने के लिए मिल रहे हैं क्योंकि इसका डिटेल नोटिफिकेशन नहीं आया है। तो ऐसा भी हो सकता है कि रिटन एग्जामिनेशन पहले हो या फिर ऐसा ही हो सकता है जिसमें 2023 में पहले फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट और पीएसटी आपका हुआ था, फिर रिटन एग्जामिनेशन हुआ था, तो ऐसा भी हो सकता है। इसके लिए मैं श्योर नहीं हूं, तो मैंने आपको ये चीजें क्लियर कर दी हैं। फिर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल एग्जामिनेशन होता है, तो इन स्टेज से होकर आपको गुजरना होता है सिलेक्शन के लिए। अब यहाँ पे पीएसटी देख लो कि आपका हाइट चेस्ट कितनी होनी चाहिए। अगर आप जनरल किसी भी आ, ऐसी स्टेट या कैटेगरी से नहीं आते हैं तो आपकी जो लंबाई होनी चाहिए 170 सेंटीमीटर होनी चाहिए मेल कैंडिडेट की, फीमेल की होनी चाहिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर और मेल कैंडिडेट का सीना नॉर्मल होना चाहिए 80 और फुलाव के साथ पिचासी सेंटीमीटर होना चाहिए। बाकी का कुछ कैटेगरी जैसे कि एसटी कैटेगरीज हो गई तो एसटी कैटेगरी के लिए 162.5 centimetre male candidate and female candidate के लिए 150 सेंटीमीटर यहाँ पे लंबाई होनी चाहिए और सीना आपका 76 सेंटीमीटर से लेके 81 सेंटीमीटर होना चाहिए ओनली फॉर मेल कैंडिडेट। बाकी का जैसे आप गढ़वाली, कुमायूं, गोरखा, डोगराज, मराठा कैंडिडेट हैं तो आपकी लंबाई एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर मेल के लिए, फीमेल के लिए 155 सेंटीमीटर और चेस्ट जो होनी चाहिए मेल के लिए 78 से लेके 83 यानी 5 सेंटीमीटर का एक्सपेंशन सभी के लिए रहेगा। नॉर्मल जो आपका रहता है उसमें आपको रिलैक्सेशन मिल जाता है एज पर कैटेगरी। तो ये यहाँ पे आपको ये क्लियर हो गया होगा कि आप इसके लिए पीएसटी के अकॉर्डिंग एलिजिबल हैं या नहीं। इससे आगे अगर मैं बात करूं तो फिर आती है फेज वन की बात, जो कि मैंने 2023 के अकॉर्डिंग मैं आप सभी को यहाँ पे बता रहा हूं, क्योंकि 2023 में फेज वन में आपका पीएसटी एंड पीईटी हुआ था। 2024 की अगर जो रिसेंट की आपकी भर्ती है इसमें हो सकता है कि एग्जाम हो जाए पहले, I am not sure but हो सकता है, इसलिए मैं आपको पहले ही बता रहा हूं कि एग्जाम की भी जब ऑफिशियल आपका डिटेल नोटिफिकेशन आएगा, क्योंकि अभी शॉर्ट नोटिफिकेशन रिलीज हुआ है, जब आपका डिटेल नोटिफिकेशन आएगा तो ये सारी चीजें आपको देखने के लिए मिल जाएंगी। अब इसमें अगर हम पीईटी की बात करें तो देखिए 1.6 किलोमीटर की आपकी रनिंग होती है जो कि आपको 7 मिनट 30 सेकंड में कंप्लीट करनी होती है। इसके अलावा 11 फीट की आपकी लॉन्ग जंप होती है, तीन चांस आपको दिए जाते हैं। साढ़े तीन फीट की आपकी हाई जंप होती है, तीन चांस में आपको कंप्लीट करनी होती है और ये क्राइटेरिया है मेल कैंडिडेट के लिए। फिर बात आती है फीमेल की, तो फीमेल को 800 मीटर की रनिंग जो होगी 4 मिनट 45 सेकंड में कंप्लीट करनी होगी। 9 फीट की लॉन्ग जंप तीन चांस में और तीन फीट की हाई जंप तीन चांस में कंप्लीट करनी होगी। तो आपका पीएसटी एंड पीईटी क्लियर हो गया। अब बढ़ते हैं आपके रिटन एग्जामिनेशन के सिलेबस की तरफ। तो ये आपका सिलेबस है और ये सिलेबस आप सभी का हेड कांस्टेबल टेलीकम्युनिकेशन का है। एसआई की पिछली बार वैकेंसी नहीं थी, that's why मैंने यहाँ पे एसआई को ऐड नहीं किया है। सबसे अधिक वैकेंसी हेड कांस्टेबल की है, तो हेड कांस्टेबल में सबसे ज्यादा फॉर्म भी अप्लाई होते हैं।
अब यहाँ पे देख लो कि यहाँ पे कौन कौन से आपके सब्जेक्ट हैं। देखो जनरल हिंदी और इंग्लिश ये आप सभी का रहता है, टेन टेन क्वेश्चन आप सभी के आते हैं, दस दस मार्क्स मिलते हैं, यानी हर एक क्वेश्चन के लिए एक नंबर आपको मिलेगा। फिर आपका जनरल अवेयरनेस रहता है जो कि बाइलिंगुअल हिंदी और इंग्लिश में आता है, पंद्रह क्वेश्चन पंद्रह मार्क्स। फिर आपका रीजनिंग एबिलिटी पंद्रह क्वेश्चन यहाँ पे रहेंगे, पंद्रह मार्क्स। फिर आपका फिजिक्स यहाँ पे आता है बीस क्वेश्चन बीस मार्क्स। इसके अलावा केमिस्ट्री रहता है दस क्वेश्चन दस मार्क्स। फिर आपका मैथमेटिक्स रहता है बीस क्वेश्चन बीस मार्क्स। इस तरीके से टोटल मिला के हंड्रेड क्वेश्चन रहते हैं, हंड्रेड मार्क्स आपको दिए जाते हैं और दो घंटे का आपको समय मिलता है इस पेपर को सॉल्व करने के लिए। तो ये सिलेबस हो गया आप सभी का टेलीकम्युनिकेशन का। इसके अलावा अगर मैं बात करूं यहाँ पे कांस्टेबल की कि कांस्टेबल में आपका क्या सिलेबस रहता है, तो ये है आपका कांस्टेबल का। यहाँ पे जनरल हिंदी और इंग्लिश पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन पंद्रह पंद्रह मार्क्स। फिर आपका जनरल अवेयरनेस बीस क्वेश्चन बीस मार्क्स, रीजनिंग एबिलिटी बीस क्वेश्चन बीस मार्क्स और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड यानी मैथमेटिक्स थर्टी क्वेश्चन थर्टी मार्क्स। सबसे ज्यादा वेटेज आपको मैथमेटिक्स का देखने के लिए मिलेगा। हंड्रेड क्वेश्चन रहेंगे, हंड्रेड मार्क्स आप सभी को दिए जाते हैं, समय वही आपका दो घंटे का रहता है। तो ये हो गया आपका पूरा सिलेबस। अब इसमें मैंने आपका पीएसटी क्लियर कर दिया, पीटी क्लियर कर दिया, सिलेबस आपको बता दिया, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ये सारा प्रोसेस आपको क्लियर हो गया। अब बात आती है कि यहाँ पे देखो अप्लाई करने की, तो अप्लाई करने का मैं आप सभी को बता दूं पंद्रह नवंबर से इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे और चौदह दिसंबर इसकी लास्ट डेट रहेगी और चौदह दिसंबर ही इसकी क्रूशियल डेट है, इसी से आपकी उम्र की गणना भी की जाएगी। अगर आप एसआई के लिए फॉर्म अप्लाई करोगे तो आपको दो सौ रुपये एप्लीकेशन फीस करना होगा जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट को। अगर आप हेड कांस्टेबल के लिए और कांस्टेबल के लिए अप्लाई करते हैं तो सौ रुपये आपको एप्लीकेशन फीस देनी होगी जनरल, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी कैटेगरी को। बाकी का अगर आप फीमेल कैंडिडेट हैं, एससी एसटी हैं, तो आपको कोई भी फीस नहीं देनी है, फ्री ऑफ कॉस्ट आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। क्योंकि नोटिफिकेशन मैंने ऑलरेडी आप सभी के साथ शेयर कर दिया जो कि आप सभी ने देख ही लिया था, तो यहाँ पे नोटिफिकेशन भी देख सकते हैं जिसमें डेट्स बताई गई हैं और आप सभी की फीस वगैरह वो सारी चीजें बता दी है। साथ ही मैं आपको बताया कि ये जो डिटेल नोटिफिकेशन होगा जल्द ही आपको itbp की वेबसाइट पे देखने के लिए मिल जाएगा। itbp की वेबसाइट भी यहाँ पे आप सभी को मेंशन की गई है। डीआईसी रिक्रूटमेंट की तरफ से नोटिस जारी हुआ है जिसमें आप इसका नंबर वगैरह, एम्प्लॉयमेंट नंबर वगैरह वो सारी चीजें यहाँ पे दे रखी हैं। तो ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन है। ड्राइवर का भी ऐसे ही नोटिस आया था, शॉर्ट नोटिस, तो ड्राइवर का भी ऐसे ही नोटिस आया था, आप सभी को पता है। फिर इनका डिटेल नोटिफिकेशन आता है, पहले शॉर्ट नोटिस फिर डिटेल नोटिफिकेशन, इसी तरीके से प्रोसेस रहता है। तो itbp में बढ़िया वैकेंसी है, बढ़िया सैलरी आप सभी को मिलती है, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हेड कांस्टेबल की मैं बात करूं पच्चीस हजार पांच सौ से आपकी सैलरी स्टार्ट होती है और वहीं पे कांस्टेबल की इक्कीस हजार सात सौ से स्टार्ट होती है और उनहत्तर हजार सौ जाती है। बाकी का ये बेसिक पे स्केल है और भत्ते वगैरह ऐड करके काफी बढ़िया सैलरी पैकेज आपका हो जाता है। तो जरूर से आप इसके लिए फॉर्म अप्लाई करिएगा। जब इसका डिटेल नोटिफिकेशन आएगा तो डिटेल नोटिफिकेशन के साथ मैं आपके लिए एक और वीडियो बना दूंगा जिसमें आपको ईच एंड एवरीथिंग हर एक पोस्ट के लिए क्लियर हो जाएगा। तो वीडियो को सभी के साथ शेयर कर देना जो भी फॉर्म भरने में इंटरेस्टेड है। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बस इतना ही। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।